तो गाइस यहाँ पर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिर एक youtube video viral kaise होता है। यहाँ पर दोस्तों अगर आप भी एक यूट्यूब क्रिएटर हो, आपका भी यूट्यूब चैनल है, आप भी यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करते हो, तो आपको ये जान लेना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आखिर आपका youtube video viral kaise होता है, वायरल करने के लिए क्या-क्या फैक्टर मैटर करते हैं यूट्यूब पर। मुझे यूट्यूब पर काम करते हुए तीन साल के लगभग का टाइम हो गया है, तो इसलिए मुझे काफ़ी अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो गया है यूट्यूब के बारे में कि आखिर यूट्यूब पर वीडियो viral kaise होती है, क्या-क्या करना पड़ता है। तो आज हम पूरा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाले हैं तीन साल का। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पर क्या होता है कि जब कोई अपना एक नया यूट्यूब चैनल ओपन करता है, आपका ही कोई अगर नया यूट्यूब चैनल है, तो स्टार्टिंग में आपको ऐसा लगता है कि जल्दी से मैं अच्छे से वीडियो बनाऊँ और मेरा वीडियो viral हो जाए। लेकिन उसके बाद जब आप वीडियो बनाना स्टार्ट करते हो, दस वीडियो आप बनाते हो, बीस वीडियो बनाते हो, तो जब आपका youtube video viral नहीं होता है तो आपको ऐसा लगता है कि कहीं मेरी youtube video में कोई प्रॉब्लम तो नहीं जिससे कि हमारा youtube video viral नहीं हो रहा है, या फिर कोई हमारा हेल्प कर सकता है जिससे कि हमारा youtube video viral हो जाए। लेकिन दोस्तों यहाँ पर यूट्यूब पर कोई भी ऐसा ट्रिक नहीं है जिसकी मदद से आप अपने youtube video को viral कर सकते हो। यहाँ पर दो सबसे ज़्यादा मेन फैक्टर है जिससे कि एक youtube video viral होता है। सबसे पहला जो फैक्टर है वो है youtube video thumbnail का सी टी आर यानी कि क्लिक थ्रू रेट, और दूसरा जो फैक्टर है वो मैं आगे वीडियो में अभी आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले फैक्टर की बात करते हैं कि आखिर सी टी आर क्या है, एक youtube video के सी टी आर को किस तरह से बढ़ाया जा सकता है, सारा सबसे पहले हम इन चीज़ों पर बात कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि जब आप यूट्यूब पर एक थंबनेल बनाते हो, उसके बाद जैसे ही आप थंबनेल लगा कर अपने वीडियो को पब्लिक करते हो, तो मान लीजिए यूट्यूब ने आप, आपके वीडियो को दस लोगों तक भेजा, तो दस लोगों में से कितने लोगों ने आपके थंबनेल पर क्लिक किया, वही होता है आपके वीडियो का सी टी आर। अब यहाँ पर थोड़ा सा बात करते हैं कि आखिर एक अच्छा सी टी आर किसे कहते हैं, एक वीडियो को viral होने के लिए कितने सी टी आर की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपका एक टेक चैनल है, ये, ये क्या होता है कि एक चैनल के कैटेगरी पर भी मैटर करता है, आपका वीडियो किस कैटेगरी का है। यहाँ पर अ-, अगर आपका वीडियो इंटरटेनमेंट कैटेगरी का है तो आपका जो क्लिक थ्रू रेट है उसे दस से पंद्रह परसेंट के बीच में अच्छा माना जाएगा, या फिर इससे ज़्यादा अगर आपका क्लिक थ्रू रेट है तो काफ़ी ज़्यादा हाई चांस रहता है आपके youtube video के viral होने की। और दोस्तों अगर आपका टेक चैनल है, टेक्निकल रिलेटेड या फिर एजुकेशनल रिलेटेड आपका जो चैनल है उस पर इस तरह का आप वीडियो अपलोड करते हो, तो इनका जो अच्छा क्लिक थ्रू रेट माना जाता है वो माना जाता है सात, आठ, नौ, दस या फिर इससे ज़्यादा, कई बार ज़्यादा भी सी टी आर आता है। तो अगर ओवरऑल अगर आप मान के चलो अगर आपके youtube video पर दस परसेंट से ज़्यादा सी टी आर आ रहा है तो यानी कि आपको तो आपका जो थंबनेल है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आपका वीडियो viral हो सकता है। अब यहाँ पर भी दूसरा फैक्टर काम करता है। अब यहाँ पर सी टी आर अच्छा होने के बाद एक दूसरा फैक्टर यहाँ पर मैटर करता है आपके वीडियो को viral करने में, वो है ऑडियंस रिटेंशन या फिर वॉच टाइम। यहाँ पर दोस्तों अगर आपकी वीडियो का क्लिक थ्रू रेट सही है, उसके बाद यूट्यूब क्या देखता है कि जो यूट्यूब का एल्गोरिथम है वो देखता है कि आखिर लोग आपके वीडियो को कितने देर तक वॉच कर रहे हैं, कितना आपका ऑडियंस रिटेंशन आ रहा है, एवरेज व्यू ड्यूरेशन कितना आ रहा है, ये सारी चीज़ें ये यूट्यूब एल्गोरिथम देखता है। अगर ये दोनों चीज़ें आपकी वीडियो का अच्छा होता है तो हंड्रेड परसेंट आपका वीडियो viral हो जाता है। तो अभी बात करते हैं कि कितना ऑडियंस रिटेंशन होना चाहिए।
दोस्तों यहाँ पर अगर आपका जो वीडियो वायरल करने का जो ऑडियंस रिटेंशन का रेशियो है वो ज़्यादातर तीस परसेंट से ऊपर ही होना चाहिए। अगर आपका कोई नॉर्मल वीडियो है, दस मिनट के नीचे का अगर आपका youtube video है तो उसका ऑडियंस रिटेंशन कम से कम तीस परसेंट से पचास परसेंट के बीच रहना चाहिए। अगर तीस परसेंट के ऊपर आपका ऑडियंस रिटेंशन रहता है तो आपका जो वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन है वो बिल्कुल सही माना जाएगा। अगर यहाँ पर आपका ऑडियंस रिटेंशन मान लीजिए दस मिनट का आपका वीडियो है, अगर दस मिनट के वीडियो को पाँच मिनट तक भी एवरेज लोग देखते हैं तो आपका जो ऑडियंस रिटेंशन होगा वो पचास परसेंट का होगा। और अगर यहाँ पर आपका जो ऑडियंस रिटेंशन है वो चालीस परसेंट पचास परसेंट के लगभग का होता है या फिर इससे ज़्यादा का होता है तो हंड्रेड परसेंट ये फिक्स होता है कि आपकी youtube video ज़रूर से वायरल होगी। चाहे जिस भी टॉपिक पर आपने वीडियो बनाया है, आपके चैनल पर आपके उस वीडियो पर ज़्यादा से ज़्यादा इंप्रेशन youtube भेजेगा, क्योंकि आपका जो वीडियो का क्लिक थ्रू रेट है वो काफ़ी अच्छा है और ऑडियंस रिटेंशन भी आपके चैनल का काफ़ी अच्छा बना हुआ है। तो ऐसे केसेस में आपका वीडियो वायरल हो जाता है। अभी दोस्तों और भी कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपको जान लेना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप एक यूट्यूब क्रिएटर हो। और दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों को ऐसा लगता है, मान लीजिए कि आप अपना youtube video अपलोड कर रहे हो तो काफ़ी सारे लोगों का डाउट ये रहता है कि एक दिन ऐसा आएगा जब हम अपने किसी एक वीडियो को अपलोड करेंगे और वो वीडियो हमारी वायरल हो जाएगी, अपलोड करते उस पर हज़ार व्यूज़, दस हज़ार व्यूज़, एक लाख तक के व्यूज़ आ जाएंगे, तो उसे हम कहते हैं कि वीडियो वायरल हो गया। लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। इतना तेज़ व्यूज़ एक न्यू चैनल पर कभी भी नहीं आता है, इतना इनिशियल बूस्ट आपके चैनल पर जल्दी नहीं मिलता है। जो भी आपने अभी youtube पर आप वीडियो देख रहे हो जिस पर कि मिलियंस ऑफ व्यूज़ हैं, आप मेरे चैनल के वीडियो का ही एग्जांपल ले सकते हो, जिस पर कि आप अभी देखोगे कि, कि चार मिलियन से भी ज़्यादा व्यूज़ है मेरे एक वीडियो पर। तो ये वीडियो मेरी जो है एकाएक नहीं चली थी। यहाँ पर क्या हुआ था, जब मैंने इस वीडियो को अपलोड किया था तो ये भी वीडियो मेरे सेम वीडियोस की तरह ही चलती थी, पाँच व्यूज़ दस व्यूज़ ऐसे ही व्यूज़ आते थे, क्योंकि उस वक्त मेरा जो चैनल है वो बिल्कुल न्यू था। उसके बाद इस वीडियो पर धीरे धीरे व्यूज आना स्टार्ट हो गया। एक महीने बाद इस पर चार पाँच सौ व्यूज आ गए, फिर उससे और टाइम हुआ तो एक हज़ार डेढ़ हज़ार व्यूज, फिर धीरे धीरे महीने महीने बीतते गए और इस व्यूज इस वीडियो पर सौ दो सौ पाँच सौ हज़ार व्यूज इस तरह से आता गया। और धीरे धीरे कर कर इस वीडियो पर जब दस हज़ार बीस हज़ार के लगभग का व्यूज आ गया, उसके बाद इस पर वॉच टाइम अच्छा आ गया। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि जब youtube आपके वीडियो के थंबनेल को सिर्फ टारगेटेड ऑडियंस के पास शो करता है तो आपका जो क्लिक थ्रू रेट है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। मान लीजिए किसी ने सर्च किया, जो भी आपने वीडियो बनाया है सेम वही टॉपिक अगर कोई youtube पर सर्च करता है, वहाँ पर अगर उसे आपका वीडियो दिख जाता है तो हंड्रेड परसेंट ये, ये चांस होता है कि वो यूज़र आपके वीडियो पर क्लिक कर देगा। तो ऐसे में आपका जो सी टी आर है वो धीरे धीरे हाई होने लगता है, क्योंकि जब आप स्टार्टिंग में वीडियो अपलोड करते हो तो सारा जो इंप्रेशन है आपके सब्सक्राइबर्स के पास भेजा जाता है या फिर किसी भी पर्सन के पास भेज दिया जाता है जो कि उस टॉपिक में इंटरेस्टेड हो भी सकता है या फिर नहीं हो सकता है। इसलिए स्टार्टिंग में जो आपका क्लिक थ्रू रेट है वो काफ़ी ज़्यादा डाउन रहता है और ऑडियंस रिटेंशन का भी सेम फंडा है, ऑडियंस रिटेंशन भी डाउन रहता है। लेकिन जब youtube आपके उस वीडियो को धीरे धीरे टारगेटेड ऑडियंस के पास भेजता है जिसे आपके वीडियो की ज़रूरत होती है, जब youtube आपके वीडियो को उन लोगों के पास भेजता है, कोई सर्च कर आपके वीडियो का थंबनेल उसे दिखता है या फिर कोई सर्च किया हुआ है फिर वो अपने youtube को चला रहा है तो होम पर आपका वीडियो सजेस्ट कर जाता है, तो उसने सर्च किया था उस टॉपिक की उसे ज़रूरत है, तो तो यहाँ पर जो चांसेस है क्लिक होने के वो काफ़ी ज़्यादा हाई रहते हैं। वो आपके वीडियो पर क्लिक कर देगा क्योंकि उसे वो चीज़ें चाहिए जो उसने सर्च किया है, उसके बाद वो क्लिक कर देगा। और उसके बाद अगर उस वीडियो में आपने सेम चीज़ें बताई हैं जो उसको चाहिए जिससे भी उसका हेल्प हो सकता है, तो आपके वो वीडियो को पूरा लास्ट तक भी देखेगा। और इस तरीके से धीरे धीरे कर कर आपको जो इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट है और जो वॉच टाइम है, ऑडियंस रिटेंशन है, वो धीरे धीरे कर कर इंक्रीज होता है और इसी तरीके से धीरे धीरे करके ही आपका youtube video viral हो जाता है। अब यहीं पर सबसे मेन फैक्टर की बात आ जाती है, वो होती है आपके वीडियो का क्वालिटी। यहाँ पर यूट्यूब पर कंटेंट ही किंग होता है। अगर आपका जो youtube video है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है तभी आपका वीडियो youtube जो है youtube video आपका वायरल होगा। अच्छा का मतलब यही है कि आपका जो टॉपिक है वो अच्छा होना चाहिए, एक यूनिक टॉपिक होना चाहिए और आपके वीडियो की क्वालिटी भी ठीक ठाक होनी चाहिए और वॉइस क्वालिटी भी आपके वीडियो की अच्छी होनी चाहिए और एडिटिंग भी आप अगर अच्छी तरीके से कर पाओगे, जितनी अच्छी तरीके से आप करोगे उतना ज़्यादा अच्छा होता है आपके youtube video को वायरल करने में, क्योंकि ऑडियंस रिटेंशन आपको ज़्यादा मिलता है। अगर दोस्तों यहीं पर मान लीजिए कि आप आपका जो youtube video है उसका थंबनेल आपने सही नहीं बनाया है और वीडियो भी अच्छी नहीं बनी है, आपने टाइटल और टैग कुछ अलग ही डाल दिया है और वीडियो के अंदर आप कुछ अलग ही बता रहे हो, या फिर आपका जो वीडियो है वो देखने में अच्छा नहीं लग रहा है, तो ऐसे में क्या होगा कि जब यूट्यूब आपके थंबनेल को लोगों के पास भेजेगा तो आपका थंबनेल सही नहीं रहेगा, तो लोग आपके वीडियो पर क्लिक नहीं करेंगे। नीचे जो भी उन्हें रिलेटेड वीडियो दिखेंगी उन वीडियोज़ पर वो क्लिक करेंगे। जब वो किसी टॉपिक को सर्च करेंगे तो आपका अगर थंबनेल यूट्यूब शो भी करता है तो लोग क्लिक नहीं करेंगे। जब आपके वीडियो पर क्लिक नहीं आता है तो यूट्यूब आपके वीडियो को सर्च से धीरे धीरे नीचे कर देता है और जिन वीडियो पर ज़्यादा क्लिक आता है उन वीडियोज़ के थंबनेल को यूट्यूब धीरे धीरे सर्च रिजल्ट में ऊपर लाता है। तो इसीलिए गाइस सबसे पहले आपको एक अच्छा थंबनेल बनाना सीखना होगा। आप अगर जितना ही अच्छा थंबनेल अपने youtube video का बनाओगे उतना ही चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई रहेगा आपकी वीडियो के वायरल होने का। और वीडियो अगर अगर आपका अच्छा रहेगा तभी तो ऑडियंस रिटेंशन आएगी। मान लीजिए कोई क्लिक भी कर देता है, फिर अगर वो आपकी वीडियो को काफ़ी देर तक या फिर आधा या फिर उससे ज़्यादा देखता है तो आपका वीडियो का जो ऑडियंस रिटेंशन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि लोग आपकी वीडियो को तभी देखेंगे जब आपकी वीडियो में क्वालिटी होगा, आपके आपका जो वॉइस क्वालिटी वो अच्छा होगा और आपका जो भी आप टॉपिक आप बना रहे हो उसमें आप सही चीज़ें बता रहे हो, तो ऐसे में लोग आपके वीडियो को पूरा देखेंगे। तो ये सारी दोनों चीज़ें जो दो फैक्टर मैंने आपको बताए हैं, ये दोनों फैक्टर ज़्यादा से ज़्यादा मैटर करते हैं एक youtube video को वायरल करने में। तो अगर आप इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मैनेज कर कर चलते हो, आपके किसी भी वीडियो में ये दो फैक्टर जो मैंने आपको आपको बताए, अगर ये दोनों चीज़ें अच्छी होती हैं तो हंड्रेड परसेंट चांस होता है कि आपका वीडियो धीरे धीरे वायरल होगा। अगर आपका कंटेंट सही है तो यूट्यूब का जो एल्गोरिथम है वो आपके वीडियो को धीरे धीरे पुश करेगा और आने वाले टाइम में आप काफ़ी अच्छा खासा रैंक कर जाएगा और काफ़ी अच्छे खासे व्यूज आपके वीडियो पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर इनिशियल व्यूज जल्दी नहीं आते हैं। अगर आपका छोटा चैनल है तो आपको पेशेंस रखना होगा, यूट्यूब पर आप वीडियो बनाते चलिए और आप ये मत सोचिए कि आपका पाँच व्यूज आ रहा है, दस व्यूज आ रहा है तो मैं कुछ भी वीडियो डाल देता हूँ, किसी भी क्वालिटी में बनाकर डाल देता हूँ, बस पाँच ही लोग तो देखेंगे। काफ़ी सारे लोगों का माइंडसेट ऐसा भी होता है, लेकिन दोस्तों ऐसा आपको नहीं करना है, क्योंकि आपका जो पुरानी वीडियो है वो बाद में चलने लगती है। यहाँ पर मैंने भी बहुत ऐसे अपने चैनल पर पुरानी वीडियो बनाई थी, लेकिन जैसे ही मेरी एक वीडियो वायरल हुई उसके बाद मेरे सभी वीडियो धीरे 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 कर कर यूट्यूब सर्च में आने लगे। और अभी आप देखोगे हमारे चैनल पर बहुत ऐसे वीडियोज़ हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे खासे व्यूज़ को गेन कर चुकी हैं और लगातार उन पर व्यूज़ आ भी रहा है। तो गाइस यही था कुछ बातें जिससे कि आप ये पता कर सकते हो कि आखिर आपका youtube video viral कब होता है, क्या ऐसी चीज़ें ज़रूरत होती हैं आपके एक youtube video को वायरल करने का। तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो को पसंद आई होगी। अगर दोस्तों ये वीडियो को पसंद आई हो, अगर इसी तरह का वीडियो आपको और भी देखना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हो, जिससे कि हमारी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो गाइस आपसे मिलते हैं किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।